मेरा सवाल है कि भारत एक युवादेश है और आज हम जिन समस्याओं का सामना कर रहे हैं उनमें से एक सबसे बड़ी समस्या सेहत में गड़बड़ी की है जिससे ये युवादेश जूज रहा है लाइफस्टाइल से जूड़ी बिमारियां दिन बढ़ती जा रहे हैं और असल में इससे देश की प्रोड़क्टिविटी पर असर बढ़ेगा तो मेरा आपसे सवाल ये है कि आध्यात्मिक्ता के जरीए और आपके अनुसार आने वाले समय में हम स्ट्रेस को मैनेज करने के लिए और इन लाइफस्टाइल से जूड़ी बिमारियों और मुद्दों को मैनेज करने के लिए क्या कर सकते हैं क्योंकि इसके लिए हम खुद को सबसे कम समय देते हैं. धन्यवाद. मैं आपके सवाल को ठीक करना चाहूंगा. हम एक युवा देश नहीं है. हम इस धर्ती पर सबसे पुराना देश है. अगर आप भारत को सिर्फ समविधान या राजनेतिक धाचे की नजर से देख रहे हैं, तो हाँ, हम एक युवा देश है. लेकिन आज से दस हजार साल पहले भी, बाहर के लोग, हाला कि देश के भीतर यहाँ पर दोसौ से भी ज़्यादा राजनेतिक ही काईयां थी, बाहर के लोग और भीतर के भी इसे एक देश मानते थे, हाला कि यहाँ पर कई राजाओं या व्यवस्थाओं का शासन चलता था. हम एक देश बने अपने राजाओं के कारण नहीं, या किसी समविधान के कारण नहीं, हम एक देश इसलिए बने, क्योंकि हमने कभी किसी चीज़ पर विश्वास नहीं किया. हम हमेशा से जिग्यासू रहे हैं. हमने हमेशा जीवन के बारे में सोचा है. सत्य को जानने की कोशिश की है. हर पीढ़ी को खोजना होता है कि मेरे जीवन का सत्य क्या है. ठीक है, क्रिश्ना बता चुके हैं. हो सकता है कि उन्होंने जो कहा, वो उनके लिए सच हो. हम उनका आदर करते हैं. लेकिन हमें खुद के लिए खोजना होगा, कि हमारे जीवन के लिए सत्य की प्रकृती क्या है. इस देश ने हमें ये आजादी दी है. तो हम जिग्यासा की डोर से एक सूत्र में बंधे थे. विश्वास की डोर से नहीं. ज्यादतर देश समानता के आधार पर बनते हैं. हमें उस उसत दर्जे का नहीं होना पड़ा, कि एक होने के लिए हम सब को एक सा होना होगा. हर कोई अलग हो सकता है. एक ही परिवार में पाँच लोग पाँच अलग भगवानों की पूजा करते हैं. हमें कोई दिक्कत नहीं होती. तो ये एक अनोखा देश है. इसके इस चरित्र को नश्ट नहीं किया जाना चाहिए. कि हर कोई जैसा वो चाहे वैसा हो सकता है. और उसके बावजूद हम एक देश हैं. ये देश सबसे लंबे समय तक बना रहा है. क्योंकि इसके भीतर कटरता नहीं है. अब हम ठोस सीमाई बनाने की कोशिश कर रहे हैं. अगर ऐसा हुआ, तो ये लंबे समय तक नहीं चलेगा. ये जान लेना बहुत ज़रूरी है. सेहत के बारे में, हमें हमेशा से पता रहा है कि सेहत मंद कैसे रहना है. अगर आपको लगता है कि इन सबा सौ करोड़ लोगों के लिए आप अमेरिका जैसा हेल्थ केर सिस्टम बना सकते हैं, तो आप नहीं जानते कि आप क्या बात कर रहे हैं. आपने इस देश को बिलकुल नहीं देखा है. और नहीं आपने अमेरिका को देखा है. नहीं आपने अमेरिका में मौजूद सिस्टम को देखा है. मुझे लगता है कि मौजूदा सरकार ने एक महतोपूर्ण काम किया है आयुष मंतरालाय बना कर. अभी इसके पास परियाप्त फंड नहीं है, लेकिन जब इसके पास जरूरी फंड होंगे, और अगर हम इसे ठीक से चला सकें, क्योंकि आयुष का पहला पाइलट प्रोजेक्ट ईशा फाउंडेशन ने चलाया था, करीब आठ साल पहले, तमिल नाडू के नमककल जिले में इसने उस जिले में बहुत अच्छे नतीजे दिये, इसमें ग्रामीन इलाकों में लोगों को बस ये सिखाया गया था कि कैसे स्वस्थ रहा जाए, और हमने सैक्डो हर्बल बगीचे लगाए, जिनकी मदद से लोगों को सिखाया गया, इन बगीचों को सार्वजनिक जगाह थी, अगर किसी बच्चे को पेट में दर्थ होता था, तो कोई डॉक्टर के पास नहीं जाता था, बच्चे को हलका बुखार होने पर कोई डॉक्टर के पास नहीं जाता था, वो जानते थे कि क्या करना है, आजकल हर बात के लिए आप डॉक्टर के पास जाते हैं, क्योंक मारी वाकई बड़ी हो और यह जरूरी हो तो हमें करना होगा। लेकिन अगर हम यह हर दिन करते हैं तो आज हम जानते हैं कि हम सिस्टम को किस तरह का नुकसान पहुचा रहे हैं। अगर आप इस देश को सेहतमन बनाना चाहते हैं तो आपको प्राचीन पद्धतियों को वापस लाना होगा। सभी सतरों पर योग को लाना होगा। इस अंतराश्ट्री योग दिवस पर हम योग को भारत के 10,000 स्कूलों में ले जा रहे हैं। इसे छोटी उम्र में ही मुझे क्या खाना चाहिए, कैसे रहना चाहिए, कैसे बैठना चाहिए, कैसे सांस लेनी चाहिए, खुद के साथ क्या करना चाहिए, ये ऐसी चीज़े हैं जिनके चिंता मुझे करनी होगी।